नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं, अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि हिमाचल कांग्रेस को एक और बड़ा झटका। तो क्या न्यूज़ है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देख सकते हैं, हिमाचल कांग्रेस को एक और झटका, प्रदेश सचिव करुण शर्मा ने थामा आम आदमी पार्टी का दामन। तस्वीरें आप देख सकते हैं, हिमाचल प्रदेश में जो है आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनज़र आम आदमी पार्टी संगठन को मजबूती देने में लगी हुई है। प्रदेश में आपका कुनबा बड़ा होता दिख रहा है। इसी कड़ी में आज कांग्रेस के प्रदेश सचिव वरुण शर्मा ने जो है करुण शर्मा ने आम आदमी पार्टी का हाथ थामा। करुण शर्मा हिमाचल के पालमपुर विधानसभा से एक बड़ा नामचीन चेहरा है। प्रदेश प्रभारी रत्नेश गुप्ता ने गर्मजोशी से दिल्ली विधानसभा में आम आदमी पार्टी में शामिल कराया। करुण शर्मा ग्राम पंचायत सिद्धपुर सरकारी जो कि से प्रधान रह चुके हैं, जो कि पालमपुर विधानसभा का एक बड़ा हिस्सा है। वे उन्नीस सौ पचानवे से 2021 तक लगातार प्रधान के पद पर हैं। प्रभारी रत्नेश गुप्ता के एक मुताबिक के मुताबिक जो है करुण शर्मा की ज्वाइनिंग से पार्टी को फ़ायदा मिलेगा। ये बात साफ है कि हिमाचल के लोगों के साथ कांग्रेस और बीजेपी के बड़े नेता भी अब भ्रष्टाचार मुक्त सरकार लाना चाहते हैं। जनता पूरी तरह से बदलाव चाहती है। कांग्रेस और बीजेपी के एक बार तेरी मेरी सरकार की पॉलिसी से परेशान हो गई है। करुण शर्मा पहली बार जो है 2008 में ब्लॉक कांग्रेस कमेटी पालमपुर का नॉमिनेट अध्यक्ष बने और दूसरी बार चुनाव जीतकर 2010 में फिर से ब्लॉक कांग्रेस कमेटी पालमपुर का अध्यक्ष बने। 2014 में संगठनात्मक जिला पालमपुर की का जो है पहली बार जिलाध्यक्ष भी बने। 2016 में फिर से संगठनात्मक जिला पालमपुर का जिलाध्यक्ष का पदभार जो है संभाला। प्रदेश कांग्रेस कमेटी हिमाचल प्रदेश का प्रदेश के सचिव जो है 2018 में भी बनाए गए हैं। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया, वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।